Hello friends, competition community के वीकली current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आई फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले दो वीक के कुछ महत्वपूर्ण current affairs को जो एनवायरनमेंट और Science & Technology से रिलेटेड है, जिसमें कि हम 23 मई से लेकर 6 जून तक की current affairs को कवर करेंगे जिनका संबंध environment and Science & Technology से है। हमारा जो यहाँ पे अप्रोच होगा वही इंपॉर्टेंट अप्रोच है, जिसमें कि हम इसके डायनेमिक यानी current affairs के साथ साथ इसके स्टैटिक पार्ट को भी कवर करते हैं ताकि एग्जामिनेशन में आपको एक बेहतर अप्रोच मिल सके और आपका स्कोर हाई हो सके। ठीक, दूसरा पार्ट जिसमें कि हमारा एरिया ऑफ टारगेट होता है, तो तीन महत्वपूर्ण एरिया होते हैं, environment, science and technology. So let we start today session of this current affairs. तो सबसे पहले देखिए the most most important current affairs of this year exam, जिसमें कि world environment day. World environment day every year हम 5 जून को सेलिब्रेट करते हैं। बहुत इजी टाइप का फैक्ट है, बहुत आसानी से इसको जानते होंगे आप लोग। लेकिन इस साल का वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है, उसके तीन महत्वपूर्ण रीज़न है। तो तीन महत्वपूर्ण रीज़न में सबसे पहले देखिए वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सामान्यतः जैसे हम देखते हैं कि हमेशा की तरह 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। तो चूंकि इसकी शुरुआत स्टॉकहोम समिट से हुई थी। स्टॉकहोम समिट कब हुआ था? 1972 को हुआ था। 5 जून 1972 को ये देखते हैं स्टॉकहोम समिट हुआ था, जो वैश्विक स्तर पर environmental कंजर्वेशन के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए सबसे पहला प्रयास था। उससे पहले किसी भी प्रकार का इस प्रकार ग्लोबल लेवल पे एकत्र होके एक साथ जो है इस प्रकार का किसी प्रकार का भी ऐसा एनवायरनमेंट कन्वेंशन नहीं हुआ था। तो पहला रीजन आप देख रहे हैं कि 2022 का ये साल है, 1972 में 50 ईयर अगर आप जोड़ दें तो आपको सीधा मिलता है that is twenty, दो हज़ार बाईस। दो हज़ार बाईस जो दिख रहा है 50 साल पूरे रहे, इसलिए रीजन नंबर 1 है कि ये इस बार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा इंपॉर्टेंट कि ये डिक्लेयर हुआ था 5 जून को कि हम एवरी ईयर सेलिब्रेट करेंगे 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, क्योंकि हमको एनवायरनमेंट के प्रति अवेयरनेस फैलाना है, environmental कंजर्वेशन की बात करनी है, पर्यावरण संरक्षण की बात करनी है। तो सबसे पहले कब होगा उसका नेक्स्ट ईयर, तो 1973 में सबसे पहले क्या है, पहली बार वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया गया। ठीक है, तो ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, अगर प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखेंगे तो। तो ये बात ध्यान रखना है आप लोगों को। तो ये दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन हो गया है। अच्छा, इसमें एक पार्ट ये भी है, 1973 का जो थीम था वो सेम थीम इस बार रिपीट की गई है, ओनली वन अर्थ, केवल एक पृथ्वी है। और एक पृथ्वी की अहमियत हमको समझनी होगी, हमको एनवायरनमेंट को कंजर्व करना पड़ेगा, प्रोटेक्शन देना पड़ेगा, और इसलिए यहाँ पे इस थीम को रिपीट की गई है, केवल एक पृथ्वी। ये थीम बहुत इंपॉर्टेंट है इस साल के एग्जाम के लिए।
और तीसरा बड़ा पार्ट है that is again a very important content, that is कि भारत ने इस अवसर पे एक मूवमेंट स्टार्ट किया है, एक आंदोलन स्टार्ट किया है, उसका नाम है लाइफ। तो लाइफ का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। लाइफ मतलब lifestyle for the environment movement. तो ये लाइफ याद रखना इस साल का फिर से एक और इंपॉर्टेंट कंटेंट है, ठीक है। तो पर्यावरण के लिए जीवन शैली आंदोलन, ये पार्ट आपको याद रखना है। क्लियर हो गया? तो ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट, 50 साल पूरा हो रहा है, दूसरा फर्स्ट टाइम जो है 1973 में हुआ, तो उसका जो थीम था वो रिपीट किया गया इस बार 2022 में। और तीसरा इंपॉर्टेंट कंटेंट लाइफ नाम का एक मिशन स्टार्ट किया गया है। I hope ये बातें सभी लोग समझ में आ गई। अब यहाँ पे थोड़ा कुछ बातें इसका स्टैटिक वाला पार्ट ले लेते हैं, इसका स्टैटिक पार्ट को लेते हैं जिसमें कि आपको कुछ कंटेंट प्रोवाइड करना जरूरी है। तो यहाँ पे देखिए वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं, सबसे पहले शुरुआत कब हुई? 5 जून 1972 को, इसीलिए इसी की याद में हम एवरी ईयर 5 जून को ही मनाते हैं। तो 5 जून को क्या हुआ था? 5 जून 1972 को जो पहला प्रथम जो है आपका Environmental कंजर्वेशन जो समिट हुआ था, कन्वेंशन हुआ था, उसका नाम था UNCHE, ठीक है, United Nation Convention on Human Environment, मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन, ये पहला था, ठीक। तो ये बात समझ में आ गई। तो इसमें फिर 10 जोड़ दो आप, तो 1982 को क्या होगा भाई? 1982 को होगा आपका नैरोबी सम्मेलन हो तो हुआ था, नैरोबी सम्मेलन, ठीक है। यहाँ पे याद रखना, जैसे आपको नैरोबी सम्मेलन क्या था, इन स्टॉकहोम समिट के 10 साल पूरे होने पर हमने बस एक रिव्यू मीटिंग की थी, और आपको याद होगा इसमें 10 साल जोड़ दोगे तो 1992 आता है। तो 1992 क्या है आपका? पृथ्वी सम्मेलन 1 आता है, पृथ्वी सम्मेलन 1 है। इस प्रकार इसकी क्रोनोलॉजी को आप समझिए, पृथ्वी सम्मेलन फर्स्ट, ठीक। अब इसमें आपको तीन महत्वपूर्ण बातें समझेंगे कि इसमें फिर से 10 जोड़ दोगे तो क्या है 1992 में, तो 2002, तो पृथ्वी सम्मेलन 2 हो जाएगा ये। इसमें फिर 10 जोड़ दोगे आपका तो 2012 आता है, तो ये पृथ्वी सम्मेलन 3 हो जाएगा, अर्थ समिट 3। तो अर्थ समिट 1 2 3 का आपका क्रोनोलॉजी आपको समझ में आ गया, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछ दिया जाता है। इसे देखो, यू आपका पृथ्वी सम्मेलन 1 को क्या कहते हैं, रियो सम्मेलन भी कहते हैं। तो रियो सम्मेलन भी कहते हैं, रियो समिट भी कहते हैं, जो हमने प्रीवियस सेशन में भी देखा है। तो रियो प्लस 10 कह देगा तो उस पृथ्वी सम्मेलन 2 है, रियो प्लस 20 कह देगा, है ना, तो आपका पृथ्वी सम्मेलन 3 है। अब लॉजिक लगा के बताइए, रियो प्लस 5 भी पूछा आपके एग्जाम में, तो रियो प्लस 5 मतलब 92 में 5 जोड़ दो तो क्या होता है, 97।
तो 1997 में कौन सा इंपॉर्टेंट कन्वेंशन हुआ था आप बता सकते हैं? Kyoto protocol. तो Kyoto protocol is also known as Rio plus five, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। जो क्या था बेसिकली ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को रोकने के लिए या क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए एक इंटरनेशनल लेवल पर ये क्या है, यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन था, सम्मेलन था, ठीक। तो I hope ये सभी बातें आपको याद हो गई। तो आपको यहाँ पे पूछा जाता है मानव पर्यावरण पर प्रथम सम्मेलन कब हुआ था, तो वो हुआ था 1972 फिफ्थ जून को, ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो I hope ये बातें सभी लोग समझ में आ गई। इसका स्टैटिक पार्ट ये है, पीछे की स्टोरी ये है। अब इस साल 50 साल पूरा हो रहा है, तो ध्यान रखना ओनली वन अर्थ, केवल एक पृथ्वी है, इस बात का थीम रखा गया था। क्लियर हो गया। अब दूसरा महत्वपूर्ण कंटेंट देखिए आज के सेशन का, ये है परम पोरुल। परम पोरुल क्या है, एक, एक फिर से हमारे पास एक सुपर कंप्यूटर आ गया। सुपर कंप्यूटर क्यों बनाए जाते हैं? Super computer national super computer mission, जिसे 2015 में स्टार्ट किया गया था, उसके तहत भारत में सुपर कंप्यूटर की श्रृंखला बन रही है, पूरी सीरीज बन रही है। जितना ज़्यादा सुपर कंप्यूटर में हम और ज़्यादा पावरफुल होते जाएंगे, इसकी सर्विसेज और ज़्यादा फास्टर होती जाएंगी और उसका एप्लीकेशन भी उतना ज़्यादा ब्रॉडर स्केल पर होगा, विस्तृत स्तर पर होगा, ठीक है। तो नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन का एक और यहाँ पे अचीवमेंट देखिए, यहाँ पे देख रहे हैं नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन का एक नया एक इनिशिएटिव, जिसमें कि हम देखते हैं परम पोरुल एक अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर है, जिसे कहाँ स्थापित किया गया है, एनआईटी त्रिची में। अभी थोड़ी देर बाद देखेंगे भारत का सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर और वर्ल्ड का फास्टेस्ट भी हम समझेंगे, लेकिन इस बात को समझिए ये करंट का पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो परम पोरुल क्या है, सुपर एनएसएम के चरण टू के तहत, सेकंड स्टेज के तहत जो है ये क्या है आपकी स्थापित की गई है। क्लियर हो गया। तो इसमें हम देखते हैं second stage, second stage, first stage, third stage, तीन महत्वपूर्ण स्टेज है, अभी पढ़ेंगे उसको। लेकिन आपको यहाँ पे परम पोरुल के बारे में दो बातें याद रखनी है। एनआईटी त्रिची में स्थापित किया गया है और यहाँ पे हम देखते हैं कि इसमें जो घटकों का निर्माण और संयोजन वो देश में ही किया गया है, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग और इसका असेंबलिंग वो दोनों का दोनों यहाँ पे भारत में ही किया गया है, जो क्या बताता है, स्टेज नंबर टू को बताता है, ठीक। इसकी, इसका जो है एप्लीकेशन देखते हैं तो ये क्या है, क्लाइमेट है ना, मेटेरियोलॉजिकल और क्लाइमेट स्टडी के लिए है, है ना, जैव सूचना जो है इंफॉर्मेटिक्स के लिए, बायो इंफॉर्मेटिक्स के लिए है, जैव सूचना विज्ञान, फिर कंप्यूटेशनल, कंप्यूटेशनल रसायन विज्ञान, बेसिकली रिसर्च के लिए हम कह सकते हैं, जिसमें कि आपका आणविक गतिशीलता और पदार्थ विज्ञान, मटेरियल साइंस एंड एटॉमिक जो है uh, आपका रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से है। उसके बाद देखते हैं कंप्यूटेशनल और डिफरेंट टाइप के मल्टीपल इसके एप्लीकेशंस होते हैं। तो इन सभी बातों को आप ध्यान रखेंगे। ये सब बातें मोस्टली जो होती कॉमन होती है आप सभी में।
कुछ सुपर कंप्यूटर के कुछ और विशेष एडिशनल पार्ट भी होते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है सभी में मेटीरियोलॉजिकल, ये बायो इन्फॉर्मेटिक्स, कंप्यूटेशनल है ना, रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से ही ज़्यादातर चीज़ें होती हैं। क्लियर हो गया? तो अब यहाँ पे थोड़ा सा हमको नेशनल सुपर कंप्यूटर को समझना है, सुपर कंप्यूटर मिशन को समझना है। ये जो परम पोरुल है देखिए सी डैक के द्वारा विकसित किया गया था। सी डैक जो है क्या है फुल फॉर्म, इसे हम समझेंगे। और यहाँ पे ध्यान देना ये स्वदेशी सॉफ्टवेयर स्टैक का इस्तेमाल किया गया है, ठीक। अब यहाँ पे देखना है national super computing mission NSM को आप समझिए। तो नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन यहाँ पे देखिए जो इसका स्टैटिक पार्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मतलब एनएसएम, ठीक है। एनएसएम बेसिकली स्टार्ट किया गया था वर्ष 2015 में, 2015 में स्टार्ट किया गया था, जिसमें कि हमको सुपर कंप्यूटर की पूरी श्रृंखला बनानी थी, सुपर कंप्यूटर का डेवलपमेंट करना था। सुपर कंप्यूटर अगर ज़्यादा पावरफुल होगा तो हमारी जो है यहाँ पे हमारा जो दायरा है रिसर्च का काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और इसका बहुत मल्टी लेवल पे इसका एप्लीकेशन है। अब यहाँ पे इसे बेसिकली संचालित कौन करता है, कौन क्रियान्वित करता है, इसे समझिए। एनएसएम जो है बेसिकली आपको पता होगा DST, department of science and technology, और दूसरा है मीटी, MEIT और Y, ministry of electronics and information technology, ठीक है। इसमें ministry of electronics and information technology, यहाँ पे देख रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स और आपके सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय प्लस विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा इसे क्या किया जाता है, संचालित किया जाता है, रन किया जाता है, ठीक है। अब दूसरी बात समझिए, ये इनके द्वारा संचालन है, बेसिकली एग्जीक्यूशन कौन करेगा, वो करता है सी डैक। सी डैक कहाँ पे पता है, सी डैक का फुल फॉर्म भी जान लीजिए, और यहाँ पे इसका ये बेसिकली पुणे में है, ठीक है। Centre for development of advance computing, centre for development of advance computing Pune plus Indian Institute of Science Bangalore, ये दोनों के द्वारा क्या है, इसे क्या है, एग्जीक्यूट किया जाता है, इसे हम कहेंगे क्रियान्वित किया जाता है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। अब यहाँ पे जो स्क्रीन पे दिख रहे हैं ये है इंडिया का fastest super computer that we called a Param Praveg. Param Praveg Bharat का सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है, परम प्रवेग। अब दूसरा बा-, दूसरी बात क्या है, वर्ल्ड का फास्टेस्ट क्या हो जाएगा, उसका नाम है फुगाकू, ठीक है। फुगाकू यहाँ पे ये आपका क्या है, वर्ल्ड का फास्टेस्ट है, ठीक है। इस प्रकार लिख सकते हैं हिंदी में फुगाकू, ये बात समझ में आ गई आप लोगों को? ये दुनिया का फास्टेस्ट है और ये भारत का फास्टेस्ट है, ठीक है। बस इतनी बातें याद रखेंगे। लेकिन एक पॉइंट और है, क्योंकि ये cgpsc मेंस का भी कंटेंट है, राष्ट्रीय स्तर के एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तीन स्टेजेस हैं। तीन स्टेजेस में आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा कि पहला स्टेज में हम यहाँ पे हम क्या करेंगे, केवल असेंबल्ड करेंगे। स्टेज नंबर वन में हम क्या करेंगे, super national super computing mission में फर्स्ट स्टेज में प्रथम चरण में केवल हम असेंबल करेंगे। जब असेंबल करना हम सीख जाएंगे डेवलपमेंट, उसके बाद हम देखेंगे दूसरा वाले में हम देखते हैं इसका मैन्युफैक्चरिंग प्लस असेंबलिंग दोनों करेंगे, ठीक। और तीसरा जो स्टेज होगा नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन का कि हम डिज़ाइन भी बनाएंगे, मैन्युफैक्चर भी करेंगे और असेंबल भी करेंगे। तो ये याद रखना, इसी पॉइंट से A M A D M A, ठीक है, इतने चीज़ों से आपका क्लियर हो जाएगा। और चूंकि ये मेंस में भी आपका कंटेंट में इन्वॉल्व है, शामिल है ये, इसलिए ये कंटेंट जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो तीन चरणों में नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन का डेवलपमेंट होना है, वन टू थ्री मैंने आपको बता दिया। I hope ये बातें सभी को समझ में आ गई। आगे चलते हैं हम। अब अगला देखिए, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है nano liquid urea. Nano liquid urea भी भारत के कृषि क्षेत्र में बहुत बड़ी क्रांति लेकर आने वाली है। आप सभी को पता होगा, हम जैसे कि देखते हैं एक किसान को चाहिए फर्टिलाइजर्स या फिर उसको चाहिए मैन्यूर यानी खाद, ठीक है। कुल मिला के क्या होता है, मिट्टी में होते हैं बहुत सारे न्यूट्रिएंट, बहुत सारे न्यूट्रिएंट होते हैं जिसमें मैक्रो न्यूट्रिएंट और माइक्रो न्यूट्रिएंट दो होते हैं, दीर्घ पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व। अब यदि मिट्टी में उसकी मात्रा घट जाती है तो हमको एडिशनल सप्लीमेंट देना पड़ता है, चाहे वो मैन्यूर के फॉर्म में, खाद के फॉर्म में हो, चाहे वो फर्टिलाइजर्स के फॉर्म में हो। तो यहाँ पे याद रखना, जैसे बेसिकली आपको पता होगा जो मुख्यतः यूज़ किया जाता है यूरिया, जैसे धान बोते हैं तो यूरिया यूज़ करेंगे हम, धान की खेती में यूरिया यूज़ करेंगे। यूरिया में क्या होता है, इसका फॉर्मूला है N S two C O N S two, यानी कि यहाँ पे नाइट्रोजन है, देख ही रहे हैं, ठीक है। वैसे ही देखते हैं सुपर फास्फेट, सुपर फास्फेट, तो फास्ट सुपर फास्फेट है तो यहाँ पे आपको एक बात समझ में आ रही होगी, फास्फेट मतलब फास्फोरस है। वैसे ही देखते हैं आपको ये पता होगा पोटास, पोटास में हम देखते हैं पोटेशियम है। तो हमको सामान्यतः सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है एन पी के, ठीक है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, तीन महत्वपूर्ण चीज़ों की जो है यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। वैसे मैक्रो न्यूट्रिएंट, माइक्रो न्यूट्रिएंट अभी पढ़ेंगे हम, समझेंगे स्टैटिक पार्ट में, लेकिन यूरिया जो होता है, यूरिया किसी भी फार्मर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐसा फर्टिलाइजर्स होता है, इंक्लूडिंग सुपर फास्फेट।
तो वहाँ पे देखेंगे कि यूरिया की कमी पूरे भारत में जनरली देखते हैं, उस पर बहुत ज़्यादा दबाव होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा दबाव होता है फर्टिलाइजर्स पर, क्योंकि लगातार रबी और खरीफ फसल लगातार फसल चक्रण की कमी के कारण या फिर दूसरे रीजन के कारण लगातार बार बार हम क्रॉपिंग ले रहे हैं, तो उसमें क्या है, रोटेशन नहीं हो पा रहा है या उसको खाली जो है हम नहीं छोड़ रहे हैं, तो लगातार मिट्टी की उर्वरा शक्ति यानी फर्टिलिटी जो है डिक्रीज हो रही है। तो फर्टिलिटी डिक्रीज होने पर हम क्या करते हैं, एडिशनली सप्लीमेंट दे देते हैं यूरिया का। अब यूरिया की कमी हो गई या यूरिया पर दबाव ज़्यादा बढ़ गया, तो अब उसका कोई एक सप्लीमेंट तो होना चाहिए। जैसे एक बोरी यूरिया का हम कोई सप्लीमेंट ला देते हैं तो उसे हम लिक्विड फॉर्म में ला रहे हैं अब, ठीक है, इसे लिक्विड फॉर्म में ला रहे हैं। तो यहाँ पे नैनो लिक्विड यूरिया प्रधानमंत्री साहब के द्वारा 28 मई 2012 को गुजरात के गांधीनगर में देश का पहला नैनो लिक्विड यूरिया प्लांट का यहाँ पे उद्घाटन किया गया, फर्स्ट नैनो यूरिया प्लांट, ठीक है। तो फर्स्ट है इसलिए इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यहाँ पे एक बात और आपको एक और समझना है कि जब हम देखते हैं यूरिया को हम यूज करते हैं तो कन्वेंशनली पौधों को क्या है, नाइट्रोजन प्रदान करने के लिए क्या है, एक बहुत इंपॉर्टेंट ये क्या होता है, फर्टिलाइजर्स हो जाता है। अब ये क्या है, पहले हम क्या करते हैं उसको छिड़ सॉलिड छोटे छोटे सॉलिड फॉर्म में होता था, ठोस फॉर्म में उसे छिड़ छिड़कते थे और उसके बाद वहाँ पे वो घुलता था और किसी भी प्लांट को, खासकर धान गेहूं वगैरह चीज़ों को वो क्या कर रहा था, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर रहा था। तो इस बार हम लिक्विड फॉर्म में दे रहे हैं, तो लिक्विड फॉर्म में देख रहे हैं एक बोरी खाद की जगह सिर्फ आधे लीटर का आपका nano liquid, nano urea liquid, ठीक है। तो नैनो यूरिया लिक्विड देखो, एक बोरे की जगह सिर्फ आधा लीटर का एक यहाँ पे डिब्बा लिया गया है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, कौन सी कंपनी बना रही है, इफ्को, इफ्को कंपनी बना रही है, है ना। यहाँ पे ध्यान रखना, दुनिया के किसानों के लिए पहला नैनो यूरिया, ये पॉइंट याद रखना है। दो महत्वपूर्ण बातें सिर्फ काम की चीज है। नैनो यूरिया का पहला प्लांट कहाँ पे, गुजरात के गांधीनगर में, और दूसरा एक बोरी की जगह जस्ट जस्ट आधा लीटर का एक बॉक्स या एक जो है बॉटल, ठीक, ये बातें ध्यान रखनी है। अब आइए हम मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जिसमें कि आपको ध्यान देना है कि पहला पॉइंट देख रहे हैं, नैनो यूरिया को पारंपरिक यूरिया के स्थान पर हम विकसित कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें कि हम देख रहे हैं जो कन्वेंशनल यूरिया था उसमें देखते हैं फिफ्टी परसेंट तक उसका हम यूसेज को हम कम कर सकते हैं, ठीक है। कैसे कम कर सकते हैं, देखिए कन्वेंशनल यूरिया को हम देखते हैं जब यूज़ करते हैं तो उसका फॉर्मूला तो है N H two C O N H two, ठीक है, जिसमें कि यूरिया है, नाइट्रोजन का कंटेंट है। अब वो क्या होता था, जब हम छिड़कते थे उसमें, जब हम जो है उसमें लाइक खेतों में डालते थे तो 30 से 40% तक ही ये प्रभावी होता था। लेकिन जब नैनो यूरिया लिक्विड को देख रहे हैं, इसे कहे, कहेंगे तो 80% तक क्या है, ये ज़्यादा प्रभावी है, ज़्यादा इफेक्टिव है, इसलिए इसका परसेंटेज हम देख रहे हैं उसकी कन्वेंशनल जो है यूरिया की आवश्यकता को हम कम कर सकेंगे। पहला ये ज़्यादा ये प्रभावी भी है, दूसरा जब ये ज़्यादा यूज़ करेंगे तो ऑटोमेटिकली इसका जो है पारंपरिक यूरिया को लोग कम यूज़ करने लगेंगे, ठीक है। कुल मिला के हमको सप्लीमेंट ही देना है।
चाहे सॉलिड फॉर्म में दो चाहे लिक्विड फॉर्म में दो। ये बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि पौधों के पोषण के लिए बहुत प्रभावी पाया गया है, इसलिए इसे हम देखते हैं कि यूज़ किया जा रहा है, जिसमें कि मैंने बताया आधे लीटर का एक बॉटल एक बैग या एक बोरी यूरिया के बराबर होता है। ठीक, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, मैं आपको मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट बता देता हूँ ताकि आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कभी ज़्यादा हेल्प मिल सके। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बेसिकली मिट्टी में दो प्रकार के एलिमेंट होने चाहिए, उनका जो है अच्छा आ, कहना चाहिए कंसंट्रेशन होना चाहिए। मैक्रो यानी कि दीर्घ पोषक तत्व, दीर्घ पोषक तत्व, और दूसरा है माइक्रो न्यूट्रिएंट सूक्ष्म पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व। ठीक है, तो यहाँ पे इन दोनों कंटेंट को समझिए। मैं इसे इस प्रकार सरल तरीके से बता रहा हूँ, सी एच ओ एन कौन, ठीक है, उसके बाद आपको मान लो पीके मूवी की याद आ गई, कौन पीके का मांगत हस। ठीक है, तो यहाँ पे याद रख लेना कौन पीके का मांगत हस। इस प्रकार आप याद रख सकते हैं। आपका नॉक, आपका दरवाजा नॉक करता है और अचानक आपसे कुछ मांगने आता है पीके, तो सिंपल तरीके से कोई भी निमोनिक्स यूज कर सकते हैं। अल्टीमेटली हमारा पर्पस हमको ये कंटेंट लर्न होना चाहिए। तो कौन पीके का मांगत हस, ठीक है, एच का यहाँ पे कोई सेंस नहीं है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस प्रकार ये मैक्रो न्यूट्रिएंट हो गए। मैक्रो न्यूट्रिएंट हो गए तो कितने हो गए भाई, one two three four five six seven eight nine. ठीक, अब यहाँ पे नाइन हो गया तो उसके बाद देखते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट को। तो माइक्रो न्यूट्रिएंट में आपको पेयर बना लेना है। तो पेयर किस प्रकार बनाएंगे देखिए, तो ये माइक्रो या सूक्ष्म टाइप के जो न्यूट्रिएंट होते हैं इसे आप पेयर वाइज इस प्रकार याद रख सकते हैं। जैसे कि हम ए बी और सी लिखते हैं ना, तो आप फिलहाल ए को भूल जाइए और सीधा लिखिए बी और सी, मतलब बोरान और क्लोरीन का एक पेयर बन गया। वैसे ही आप याद रखेंगे फेकू से, फेकू, ठीक है, इसमें देखेंगे आयरन प्लस कॉपर। उसके बाद आप मजनू से याद रख सकते हैं एम एन और जेड एन, ठीक है, मजनू इस प्रकार थोड़ा समझ लीजिए लीजिए आप। वैसे ही आप लिख सकते हैं मोनी से, एम ओ एन आई से, ठीक है। तो इस प्रकार क्रम क्या हो गया, ए बी सी चले तो बी और सी मतलब सी एल, बोरान और क्लोरीन, फिर आयरन और कॉपर, उसके बाद मजनू से आप देखेंगे मैग्नीज और जिंक, और उसके बाद देख रहे हैं मॉलिब्डेनम और निकल, ठीक है। तो इधर नौ हो गए और इधर आप देख रहे हैं कितने हो गए आपके नौ प्लस यहाँ पे आठ, तो टोटल कितने हो गए, टोटल सत्रह ऐसे न्यूट्रेंट हो गए, मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रेंट। आपको तो सीधा सीधा इसमें दो टाइप के क्वेश्चन पूछता है कि which one is the macro और which one is the micro, ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन आता है।
ठीक है, मतलब इसको दूसरे तरीके ट्विस्ट करके पूछा जा सकता है, पौधों के लिए कौन सा ज़्यादा जरूरी तत्व है, इंपॉर्टेंट, जो ज़्यादा मैक्रो, ज़्यादा दीर्घ पोषक तत्व है, तो ये कैटेगरी दे देगा, तो इस प्रकार आसानी से समझ सकते हैं। ठीक है, इसी है ना क्रम से दूसरे टाइप का क्वेश्चन आता है कि टोटल नंबर ऑफ माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट कितने, तो 9 ऊपर क्या है मैक्रो है और जो है आपके 8 जो है आपके क्या है माइक्रो या सूक्ष्म पोषक तत्व है। तो टोटल कितने हो गए, 17 ऐसे न्यूट्रिएंट हो गए। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके बावजूद क्या है, कुछ और मिनरल्स जो होते हैं वो बहुत सूक्ष्म मात्रा में इस इन पौधों को जरूरत पड़ता है। ठीक है, तो इस प्रकार ये इसका स्टैटिक पार्ट हो गया। I hope ये सभी लोग समझ में आ गई आप लोगों को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। तो अगला देखिए यहाँ पे, that is again a very important, ये है कोयला गैसीकरण। तो कोल गैसिफिकेशन वाला ये टॉपिक क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहली बार भारत सरकार इस प्रकार का परमिशन दे रही है। कोयला आप जानते हैं, जैसे कि अभी न्यूज़ में बहुत छाया हुआ है कोयला का, कोयले की डिमांड बढ़ी हुई है। तो कोयले की डिमांड बढ़ी हुई है और कोयला का मल्टीपल यूसेज है। हम जानते हैं कि ये क्या होते हैं, एक्चुअली फॉसिल फ्यूल ही है, जीवाश्म ईंधन है, जिसमें लाखों करोड़ों वर्ष पहले क्या है बायोमास जमीन पे दबे होने के बाद फाइनली उसमें जो केमिकल रिएक्शन हुआ, रिएक्शन के बाद फाइनली या तो वो क्रूड ऑयल पेट्रोलियम ऑयल में डिवाइड हो गए या फिर वो कोयला बन गए, ठीक है, या फॉसिल फ्यूल बन गए। तो कुल मिला के फॉसिल फ्यूल में दो बातें आपको समझ में आएगी, एक कोयला से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट और दूसरा पेट्रोलियम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट। चूंकि यहाँ पे टॉपिक क्या है, कोल गैसिफिकेशन है, तो देखते हैं क्या है कि कोल गैसिफिकेशन, कोयला गैसीकरण इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत सरकार ने पहली बार इसे परमिशन दिया है, इससे पहले इस प्रकार का कोई परमिशन नहीं होता था। ठीक है, देखिए कोयला गैसीकरण क्या है, एक प्रोसीजर होता है जिसमें कि देखते हैं जो भूमिगत कोयला होता है, जमीन में जो कोयला है उसको हम क्या करेंगे, उसका हम गैसिफिकेशन करेंगे, उसे गैस के फॉर्म में बाहर निकालेंगे। सिंपल सी बात है, सिंपल और सरल तरीके से समझने की कोशिश करिए। एक ऐसी टेक्निक है जिसे इन सेटू गैस, इन सीटू गैसीकरण भी कह सकते हैं, जिसमें कि कोयला को, कोयला के भंडार जहां पे होंगे वहां पे उसे गैस फॉर्म में बाहर निकलना है, उसे हम कोल गैस कहते हैं या सिंथेसिस गैस या सीन गैस कहते हैं, जिसका कॉम्पोजिशन भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि सीन गैस या सिंथेसिस गैस या संश्लेषण गैस हिंदी में कहें तो वो उसका क्या है, बेसिकली क्या इंपॉर्टेंट उसका कॉम्पोजिशन होता है, उसमें मीथेन होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड होती है, हाइड्रोजन होता है और कार्बन डाइऑक्साइड होता है, प्लस आप देखेंगे जल वाष्प होता है। थोड़ा जहमत उठा लीजिए, बहुत सारा कंटेंट मैंने बता दिया है ना। पहला बात क्या मैंने बताया, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड को पेयर में याद रख लो, ठीक। और उसके बाद देखते हैं जल वाष्प।
और एक पार्ट होता है हाइड्रोजन, ठीक है। तो इस प्रकार देखते हैं ये क्या होता है, सीन गैस है ना, सीन गैस इस प्रकार, या सिंथेसिस गैस हम कहते हैं इसे, हम कहते हैं कोल गैस भी कह देते हैं क्योंकि कोयला से निकल रहा है गैस है, ठीक। तो अगर ऐसा हम कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जो हमारा नेचुरल गैस, नेचुरल गैस है जो पेट्रोलियम के कुओं से निकलता है, ठीक है, जहाँ पेट्रोलियम के भंडार है वहाँ से नेचुरल गैस निकलता है, अभी पढ़ेंगे उसे। और वैसे देखते हैं मीथेन और आदि का जो है ये आ, क्या है, सप्लीमेंट बन सकता है, उसके जगह पे इसे यूज़ किया जा सकता है। बेसिकली सीन गैस का या कोल गैस का यूसेज की ज़रूरत क्यों पड़ी सुनिए, को जो स्टील इंडस्ट्री होते हैं या जो फर्टिलाइजर्स इंडस्ट्री होते हैं, दोनों की बहुत ज़बरदस्त डिमांड है, आपको पता होगा। तो वहाँ पे क्या है, कोकिंग गैस यूज़ किया जाता है, तो उसका एक रिप्लेसमेंट बन सकता है ये, या फिर कहें कि हम देखेंगे कि नेचुरल गैस का भी एक रिप्लेसमेंट बन सकता है। हालांकि इसमें एक अच्छी बात ये है कि आ, हालांकि इसमें एक बुरी बात ये है जिसमें हम देखते हैं कि यहाँ पे कार्बन का एमिशन ज़्यादा हो जाता है। अगर आप क्या है सीन गैस यूज़ करते हैं और कोयला को जलाते हैं तो कोयला से जितना कार्बन निकलेगा उससे ज़्यादा कार्बन सीन गैस से निकलेगा, लेकिन चूंकि दबाव ज़्यादा बढ़ रहा है, है ना, इस कारण जो है हम सीन गैस का यहाँ पे परमिशन दिए हुए हैं, भारत सरकार का ये इनिशिएटिव है, ठीक है। तालचेर नाम की एक जगह जानते हैं उड़ीसा में, तो वहाँ पे पहला ऐसा संयंत्र स्थापित किया जा रहा है जो क्या है बेसिकली सीन गैस बेस पे आधारित जो है वहाँ पे फर्टिलाइजर्स बनेगा, ठीक है। वहाँ से फर्टिलाइजर बनता है, यूरिया वगैरह आपको पता होगा, आप ज्योग्राफी में पढ़ते होगे। ये है आपका जो डिस्टिलेशन मेथड, गैसिफिकेशन मेथड। तो गैसिफिकेशन मेथड में देखो नीचे कोयला होगा, अकॉर्डिंगली जो है वो गैस के फॉर्म में बाहर निकलेगा, ठीक है। गैस के फॉर्म में बाहर निकलेगा तो फाइनली उसे सेपरेट कर लेंगे सीन गैस को, ठीक है। सी, सीन गैस को इस प्रकार सेपरेशन कर लेंगे। तो that is a very important technology, ठीक। तो आइए यहाँ पे मैं कुछ स्टैटिक कंटेंट आप लोगों को बता देता हूँ इन पॉइंट से। तो दो बातों को समझते हैं यहाँ पे। देखिए इसमें एक तरफ ले लीजिए आप लोग पेट्रोलियम, ठीक है, एक तरफ ले लीजिए पेट्रोलियम, ठीक, और पेट्रोलियम का कुआं या क्रूड ऑयल वगैरह हो गया। दूसरा ले लीजिए कोयला, दूसरा ले लीजिए कोयला, ठीक है। दो टाइप का जो है इंपॉर्टेंट आप यहाँ पे मैं कुछ स्टैटिक कंटेंट बता रहा हूँ, ठीक। कोयला की कितने टाइप होते हैं, तो बेसिकली चार टाइप होते हैं, और कौन सा अच्छा है कौन सा खराब है देखो आसानी समझ जाओगे। एक ट्रिक भी बता दूंगा जिसमें कि देखो सबसे अच्छा कोयला कहा जाता है उसे कहते हैं एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट जो है आपका सबसे अच्छा कोयला है। दूसरा होता है बिटुमिनस। देखो आप उसे याद करने की कोशिश मत करना, लॉजिक लगाना, बिटुमिनस। तीसरा हम देखते हैं यहाँ पे क्या है, लिग्नाइट। लिग्नाइट क्या है आपका तीसरा जो है अच्छा जो है यहाँ पे एक मतलब एक प्रकार है लिग्नाइट। उसके बाद देखते हैं पीट कोयला।
ठीक है, तो अब कौन सा अच्छा है कौन सा खराब है, तो आपको दो बातों को समझना है कि पहला इसमें कार्बन का कंसंट्रेशन कितना है। तो कार्बन का कंसंट्रेशन जैसे देखते हैं इसमें 85% है, जो जितना अच्छा परसेंटेज होगा कार्बन का वो उतना अच्छा जो है आपका कोयला माना जाएगा। दूसरा देखते हैं यहाँ पे, अगर ये परसेंटेज 70 से 85% के बीच में हो, ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं इसे बिटुमिनस कोयला कहते हैं। परसेंटेज ऑफ कार्बन क्या है, आप देख रहे हैं 70 से 85 के बीच रे-, रेंज हो तो वो बिटुमिनस होगा। 85 एंड एबव वाला आपका एंथ्रासाइट हो गया। लिग्नाइट वाले में देखिए आप लोग यहाँ पे देखना सीधा 60 टू 70% कार्बन का कंसंट्रेशन हो तो आपका यहाँ पे दिखेगा लिग्नाइट। सिमिलरली 50 से 60% कार्बन हो तो वो देखते हैं आपका पीट कोयला। ठीक, तो जिसमें ज़्यादा कार्बन का परसेंटेज तो वो उतना अच्छा कोयला। तो यहाँ पे एंथ्रासाइट सबसे बेस्ट टाइप का कोयला है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। अब कई बार आपको एग्जाम हॉल में कंफ्यूजन आया तो एक ट्रिक भी बता देता हूँ। आप कुछ नहीं, अल्फाबेट को याद करिए। एंथ्रासाइट का ए, बिटुमिनस का बी, लिग्नाइट का क्या एल, और उसके बाद देखते हैं पी। तो जो सबसे पहले आएगा सबसे बेस्ट टाइप का कोयला। ठीक है, तो आसानी से एंथ्रासाइट ए पहले आ रहा है तो बेस्ट टाइप का कोयला, और पीट जो है सबसे घटिया टाइप का कोयला। कार्बन जिसमें परसेंटेज ज्यादा हो वो अच्छा कोयला। क्लियर हो गया? तो इस प्रकार ये ट्रिक से आप याद रख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे याद रखना अच्छी क्वालिटी का कोयला होगा एंथ्रासाइट। और हमारा छत्तीसगढ़ जो है यहाँ पे भी देखते हैं कोरबा दीप का एरिया जो है कोयले के बहुत बड़े भंडार हैं, और यहाँ पे देखते हैं कोयले की क्वालिटी भी अच्छी प्रकार की क्वालिटी है। ठीक, हालांकि यहाँ पे कुछ और बातें भी इसमें लिखा जाना चाहिए, समझा जाना चाहिए, बट I think static में इतना कंटेंट काफ़ी है। ये परसेंटेज को देख रहे हैं, अलग-अलग सोर्सेस में वेरी कर सकता है, लेकिन मोटा-मोटा ये परसेंटेज आप याद रखें। ठीक, अब यहाँ पे पेट्रोलियम, मान लो आपको किसी जगह पे क्रूड ऑयल दिखा मिला, और क्रूड ऑयल से कितने प्रकार की चीजें निकलती हैं, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है समझिए। क्रूड ऑयल या पेट्रोलियम जो है यहाँ पे देखते हैं, एक बार इसका हम प्रभाजी आसवन करते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं, तो कितनी सारी चीजें निकलती हैं, 9 प्रकार की चीजें इसमें निकलेगी, इसीलिए इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। ठीक, तो चलो इस 9 प्रकार के कंटेंट को आप समझ जाते हैं। यहाँ पे देखिए सिंपल सा, सिंपल सी बात है कि मान लो यहाँ पे हम इसका प्रभाजी आसवन करते हैं, आसवन मतलब गर्म करना और आसवित होना मतलब भाप के रूप में निकलना। ठीक, तो यहाँ पे देखना, देखते हैं कि सबसे पहले मान लो यहाँ पे आपके पास पेट्रोलियम है, कच्चा वाला, कच्चा पेट्रोलियम ऑयल है, तो यहाँ पे अगर इसको हम क्या करते हैं, प्रभाजी आसवन करते हैं, तो सबसे पहले निकलेगा कौन सा निकलेगा, गैस निकलेगा, प्राकृतिक गैस निकलेगा।
नेचुरल गैस निकलेगा। ठीक, ये बात समझ में आ गई सभी लोगों को। हमने थोड़ा सा गर्म गर्म किया इसे, टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ाया इस पेट्रोलियम यानी कच्चे पेट्रोलियम को, क्रूड ऑयल को। ठीक, अब यहाँ पे हमने देखा सबसे पहले पेट्रोलियम जो है नेचुरल गैस निकला। थोड़ा सा और गर्म कर लो भाई, थोड़ा सा और गर्म करते हैं तो फिर इससे निकलता है पेट्रोल। ठीक है, इससे थोड़ा सा और गर्म करते हैं तो पेट्रोल निकला। हम टेम्परेचर को बढ़ाते चल रहे हैं। ठीक, थोड़ा सा और गर्म कर दो तो ये क्या होगा आपका, कौन सा क्या निकलता है, नेप्था। नेप्था बेसिकली फाइबर या रेशा बनाने में यूज होता है। आप समझ पा रहे हैं कि नहीं मैं बता क्या रहा हूँ? जैसे कि ये हमारा कंटेनर है, ये कंटेनर इसमें क्रूड ऑयल भरा हुआ है, नीचे से हम क्या गर्मी दे रहे हैं, हीट दे रहे हैं, तो अल, अलग अलग टेम्परेचर पे इस प्रकार अलग अलग चीज़ें सेपरेट होते जा रही हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इसे सेपरेट कर लो भाई, इसे सेपरेट कर लो, फिर इसे सेपरेट कर लो। तो पहली बार जब हमने किया, सबसे टॉप वाला जो देख रहे हैं तो वो क्या है, नेचुरल गैस है। उसके बाद उसके नीचे देख रहे हैं क्या है, पेट्रोल है। उसके बाद देखते हैं नेप्था मिल गया, नेप्था। इसके बाद टेम्परेचर को और बढ़ाइए, और बढ़ाते हैं तो यहाँ पे क्या मिलता है, ये मिलता है आपका कैरोसिन ऑयल। ठीक है, कैरोसिन ऑयल मिलता है। ठीक, ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। इसके बाद थोड़ा और गर्म कर लो उस कच्चे तेल को, कच्चे पेट्रोलियम को, फिर आपको डीजल मिल गया। ठीक है, डीजल मिल गया। डीजल मिलने के बाद थोड़ा सा और इसे बढ़ा दो तो ये क्या मिलेगा आपको, लुब्रिकेंट। लुब्रिकेंट को हम कहते हैं स्नेहक, लुब्रिकेंट ऑयल या स्नेहक हम हमको मिल जाता है। ठीक है, थोड़ा सा और बढ़ा दो तो आपको क्या मिलता है, ये मिलता है आपका that is petroleum jelly. Petroleum jelly आपको मिलता है। ठीक है, पेट्रोलियम जेली जो हम यूज़ करते हैं ठंड के दिनों में, स्किन फट जाती है तो उसे क्या यूज़ करते हैं, पेट्रोलियम जेली। कोई प्योर पार्ट है, यहाँ पे किसी प्रकार का कोई भी केमिकल यूज़ नहीं किया गया, केवल वो बायोमास वाला ही केमिकल है, बायोमास है, नेचुरल है, इसलिए पेट्रोलियम जेली जो है काफ़ी कॉस्टली भी बिकता है, छोटी सी डिबिया आपको काफ़ी कॉस्टली पड़ जाता है। वैसे देखते हैं लास्ट, उसके बाद देखते हैं अगला, ये होता है पैराफिन मोम, जो मोमबत्ती वगैरह बनाए जाते हैं, पैराफिन मोम। ठीक है, ये आपका मिल गया। और उसके बाद बचा खुचा चीज़ क्या है, उसे हम कहते हैं कोलतार। ठीक है, कोलतार मतलब ये जो डामर जो होता है, जो सड़कें बनाई जाती हैं। तो कितने हो गए, चार प्लस चार आठ और प्लस ये क्या है, टोटल मिलके नौ। तो एक पेट्रोलियम जो है क्रूड ऑयल जो है, कच्चा जो है पेट्रोलियम ऑयल जो है, जहाँ पे जब ज़मीन से निकालते हैं तो इतनी सारी चीज़ें निकलती हैं, इसीलिए तो इतना महंगा पड़ता है ये। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा आप लोग। ठीक है, I think ये स्टैटिक कंटेंट में आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट कंटेंट है, याद रखना। इसमें क्रम पूछा जाता है, कौन पहले निकलता है, कौन बाद निकलता है, कौन सा जो है सेपरेशन पहले होगा, इस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। ठीक, तो कोयला और पेट्रोलियम की बातें आपको समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं हम।
तो अगला देखिए यहाँ पे आज के सेशन का सबसे लास्ट कंटेंट है ये, जिसमें कि आप देख रहे हैं कि चीतों के अंतर महाद्वीपीय पुनर्वास की भारत की महत्वाकांक्षी योजना की शुरुआत। This is the first time, दुनिया में पहली बार हो रहा है जब एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में इस प्रकार जो है एनिमल का वहाँ पे माइग्रेशन कराया जा रहा है, वहाँ पे उनका पुनर्वास कराया जा रहा है। तो यहाँ पे देखना सबसे इंपॉर्टेंट कंटेंट क्या है, कंटेंट है आपका चीता। ठीक है, चीता का सेशन हम पहले भी कवर कर चुके हैं, चीता और तेंदुआ में अंतर भी मैंने वहां पे बताया हुआ है। ठीक है, प्रीवियस सेशन में आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे क्यों इंपॉर्टेंट है, पहली बात है कि चीता जो है वर्ल्ड में अगर आप देखते हैं उनके नंबर्स काफ़ी कम है और दुनिया में चीता दो ही जगह मिलती है, एक अफ्रीका दूसरा एशिया, और एशिया में एशियाई चीता, अफ्रीका में अफ्रीकन चीता। ठीक है, और वैसे ही देखते हैं दोनों ही काफ़ी जो हैं, जो आईयूसीएन की कैटेगरी है जिसमें कि, अ, कुछ क्रिटिकल इंडे-, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, कुछ संवेदनशील वनरेबल कैटेगरी में आते हैं, तो आने वाले समय में इनको संकट भी छाया हुआ है। ठीक है, तो ये बेसिकली जो बिल्ली होती है घर में ना, उसी प्रजाति के जो है सब स्पीसीज है, जितने भी देख रहे हैं, तेंदुआ, चीता, टाइगर है ना, ये सब चीज़ें आप देखते हैं उसी कैटेगरी के हैं। तो बेसिकली यहाँ पे कंटेंट जो काम की चीज़ है कि पहली बार दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से क्या है, इसे भारत लाया जाएगा। किसको? अफ्रीकन चीता को, क्योंकि भारतीय चीता में एक चीता है, हम देखते हैं चित्तीदार चीता या, आ, एशियाटिक चीता हम कहते हैं। एशियाटिक चीता जो है भारत से क्या है, विलुप्त हुआ है। याद करना, याद रखना, एशियाटिक चीता भारत से विलुप्त हुआ है, दुनिया से नहीं हुआ है। ठीक है, दुनिया के कैटेगरी में उसका अलग कैटेगरी आएगा, अभी हम थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे, जिसमें कि हम देखते हैं कि आखिरी बार भारत में चित्तीदार चीता है ना 1947 में छत्तीसगढ़ में ही पाया गया था, वहीं पे डेथ हो गया था इसको। ठीक है, और 1952 में इसे क्या कर दिए हमने, एक्सटिंक्ट मान लिए थे, विलुप्त मान लिए थे। ठीक है, तो उसके बाद देखते हैं वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट जो होते हैं, आ, ये आपका बेसिकली देहरादून में इसका हेडक्वार्टर है। भारतीय वन्य जीव संस्थान ने चीता का जो पुनर्वास का परियोजना क्या है, फिर से क्या है, लाया। अब यहाँ पे हमारे पास क्या एशियाटिक चीता या बाकी चीज़ें जो हैं, एशियाटिक चीता जैसे भी ईरान ईरान में दिख भी जाएगा, भारत में नहीं दिखेगा। ठीक, तो लास्ट बार दिखा था 1947 में। तो अब चीता को फिर से भारत में बसाने की बात की गई, क्योंकि चीता रहेगा तो भी फूड चेन के पॉइंट ऑफ व्यू से, इकोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट ये एनिमल है। ठीक है, दुनिया में सबसे फास्टेस्ट एनिमल किसे माना जाता है? आपके चीता को माना जाता है, इस बात को याद रखेंगे। तो यहाँ पे दो बातें आपको समझनी है, पहला अफ्रीकन चीता जिसे लाया जाएगा, उसकी कैटेगरी क्या है, किस प्रकार की उसका जो है आईयूसीएन का, आ, उसका स्टेटस है वो समझेंगे, और दूसरा जो हमारे पास एशियाटिक चीता है जो भारत में नहीं है उसके बारे में थोड़ा समझेंगे। ठीक है, इस प्रकार याद रख लेना। तो यहाँ पे देखिए पहला है आपका आपका अफ्रीकन चीता। तो अफ्रीकन चीता की बात करते हैं तो इसमें आपको सिर्फ एक ही कंटेंट काम का है, दिस वन। नीचे का जो कंटेंट है यही आपके सबसे काम की चीज़ है, बाकी चीज़ें उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अफ्रीका से ला रहे हैं तो अफ्रीका महाद्वीप से ही अफ्रीकन चीता होगा, ठीक है, हज़ारों की संख्या में वहाँ मिलता है। बेसिकली इसके बारे में बाकी चीज़ें नहीं पूछी जाएगी, बट यहाँ पे ध्यान देना IUCN International Union for Conservation of Nature की रेड लिस्ट में ये वनरेबल में आता है, क्योंकि इनकी संख्या ज़्यादा है तो वनरेबल आ गया। सिटेस जो वन्य जीवों के संरक्षण के लिए एक और, अ, जो है सूची यहाँ पे मेंटेन की जाती है, उसमें अपेंडिक्स 1 में है ये। और 1972 वाइल्ड एनिमल प्रोटेक्शन एक्ट में देखते हैं अपेंडिक्स 2 में है, ठीक है। इस प्रकार याद रखना, ये बातें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बस इसमें इतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इतना ही इंपॉर्टेंट कंटेंट है, याद रखेंगे, ठीक। तो IUCN की स्थिति, सिटेस का, सिटेस का फुल फॉर्म भी मैंने प्रीवियस सेशन में बताया था। सिटेस का फुल फॉर्म आप लोग जो है आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जा चुका है cgpsc में, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि अगर अफ्रीकन चीता ये है तो अफ्रीकन चीता का जो साइज होता है ये काफ़ी थोड़ा बड़ा होता है, ठीक। और बेसिकली चीता और तेंदुआ में एक डिफरेंस मैंने बताया, तो चीता में इस प्रकार क्या होता है, देख रहे हैं उसकी आंखों से इस प्रकार निकलते हुए ब्लैक धारियां होती हैं, ठीक, जो तेंदुआ में नहीं मिलेगा। तेंदुआ बहुत कॉमन होता है, पेड़ों वेड़ों में चढ़ जाता है, ठीक है, वो भी डेंजरस है। तो ये अफ्रीकन चीता के बारे में याद रख लें। अब उसके बाद देखते हैं कि आपका एशियाई चीता, तो एशियाई चीता के बारे में फिर से ये कंटेंट ही आपके लिए काम की चीज़ है। IUCN के रेड लिस्ट में देखिए ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। और सिटेस में देखते हैं ये अपेंडिक्स 1 परिशिष्ट 1 में है। WPA का मतलब वाइल्ड एनिमल्स प्रोटेक्शन एक्ट, वही वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में के हिसाब से ये अपेंडिक्स 2 में आता है, ठीक। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि इसका साइज जो होता है थोड़ा सा छोटा होता है, इसकी आंखें लाल होती हैं, ठीक है। अब ये जो है आपका बेसिकली भारत में भी मिला करता था, लेकिन अब नहीं मिलता। क्लियर हो गया। तो ये बेसिकली बातें थी आज के सेशन की। आई होप ये सभी चीज़ें आपको समझ आई होगी। किसी प्रकार का और कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में डेफिनेटली पूछिए, और आपके कुछ सजेशंस हैं तो भी आप ज़रूर भेजिए, ताकि हम आने वाले सेशन को और बेहतर से बेहतर आप तक लेकर आ सकें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day.